आप सभी को नमस्कार मैं विनोत प्रजापती या बहुत ही खुबसूरत जगह या बहुत ही खुबसूरत गार्डेन हमारे उसरी माफी में है और इस जगह का नाम चंदरभान का डेरा है मैं और हमारे यहां के सियू सिंग भाईया हैं हम लोग के काफी दिली इच्छा थी कि हम सैलेश सर को बुलाएं जो जी आईसी बरगड में प्रवक्ता है फिलाहाल सैलेश कुमार यादो सर तो हमने सर को बुलाया और सबसे पहले हम यहीं चंदरभान जी के डेरा पे आए और यहां पर सर बहुत ही ज्यादा इंजो आई किये और यहां पर बहुत सारे फालावर फ्रूट के पेड़ लगे हुए हैं जहां पर आभी आपको दिखाएंगे यह मैं हूं और सैलेश सर जी हैं हमारे साथ में और हमारे कैमरामन है प्रवाकर मौर देख सकते हैं कितना ही और मैं नजर आ रहा हूं यहां खुबसूरत आउला इसी गार्डेन का है जो देखने में बेहाधी शांदार लग रहा है हेलो दोस्तों नमस्कार मैं विनोत प्रजबती दोस्तों यह सेव का पेड़ है यह पल्ट्री एंड यह चेरी का पेड़ है लेकिए चेरी छोटे-छोटे फल लगे हुए हैं और हम लोग आए हैं सिव सिंग भाया जी के यहां घुमने और यहां पर बहुत ही खुबसूरत जो आप देख कर मनमोहित हो जाएंगे यहां चेरी के पेड़ हैं और हैं बहुत ही खाने में स्वाधिस्ट आती हैं चेरी अब मैं आपको मिलवाओंगा सानवी से जो बहुत ही क्यूट बेबी हैं चेरी कहा लगी है चेरी इस्ट्रबेरी की ज़र है चलो बताओ बताओ तक इर श्केड़ें कि रिची कर दूदाद다면 में स्कीष कमा साओ डूर पांडबधानर tutव के जो आतादर थो घरी हैं चाहिएयस अँव देखिए कंतर ट्राविश्या लया तकिया थावें व्याइविद आइदे मिलभाननाश अब छीन है याए यह ज़िए कर दीक् दोस्तों यहां हमारे उसरी माफी का फ्रेंट साइड में तालाब है जो बहुत ही शांदार तालाब नजर आ रहा है और मैं यहां पे और शैलेज सर और शिव सिंग भहिया जी और प्रभाकर हम सभी लोग साथ में यहां पल का आनन्द उठा रहे हैं और घूम रहे हैं आज 15 जरुबरी है और मकर सक्रांती का भी दिन है आज और यह मौसम बहुत ही सुहावना नजर आ रहा है अब पुना हम लोग गार्डन की तरफ वापस जाएंगे इस केट सी बेबी का नाम शानुवी मौर है और इनके पिता का नाम बिंदेश्री प्रशाद मौर है हम और सले सर और प्रभाकर वापस गार्डन पे आ गए हैं और सर फुल इंजॉई कर रहे हैं सर लाई और फूटे हुए चने चबा रहे हैं और बहुत ही सर प्रसन्द हुए यहाँ पर आकर उनकी मुसकान बता रही है कि सर बहुत ही खुस है यहां के और यहां का दरश से बहुत ही निचुरल है बहुत ही खुबसूरत है